तीन खेती विरोधी काले कानूनों ने मोदी सरकार के मुखौटे को उतार दिया है और देश के 62 करोड़ किसानों और खेत मजदूरों की अवहेलना, विडंबना, सरकार का अहंकार तो देखिए। देश के गृह मंत्री श्री अमित शाह 1200 किलोमीटर दूर हैदराबाद में चुनावी रैली करने तो जा सकते हैं, पर वो दिल्ली के बॉर्डर पर 15 किलोमीटर दूर जाकर देश के लाखों किसानों से बात नहीं कर सकते। हरियाणा के मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर लाखों किसानों को जो दिल्ली के चारों तरफ अपनी रोजी रोटी मांगने के लिए कराह रहे हैं, उन्हें आतंकी बताते हैं। भारतीय जनता पार्टी के सांसद और उनके मुख्य प्रवक्ता अमित मालविया लाखों किसानों को जो अपना अधिकार मांगने आए हैं, उनको आतंकी और खालिस्तानी बताते हैं। मोदी सरकार और हरियाणा की खट्टर सरकार मिलकर शांतिप्रिय और गांधीवादी तरीके से अधिकार मांगने वाले किसानों पर 12,000 मुकदमे दर्ज कर लेती है। देश के कृषि मंत्री और देश के गृह मंत्री ये तारीख रख देते हैं कि चिलचिलाती सर्दी के ठिठुरती सर्दी के अंदर सड़कों पर बैठे लाखों किसानों से 3 दिसंबर तक बातचीत भी नहीं होगी। देश के गृह मंत्री, देश के कृषि मंत्री के पास 5-5 दिन तक अहंकारी सरकार के दरवाजे पर दस्तखत देकर अधिकार और रोटी मांगने वाले किसान के लिए समय नहीं है।